बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ जो है ब्यूटीफुल स्लीव्स डिज़ाइन शेयर करूंगी। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने जो है ये फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की चौड़ाई जो है हमारे पास सेवन इंच है और इसकी लंबाई जो आपने अपनी स्लीव्स की ओपनिंग के हिसाब से रख सकते हैं, जितनी स्लीव्स की ओपनिंग है। तो मैं जो है सिक्सटीन इंच रख रही हूँ यहाँ पे। इसको हम इस तरह से पलटेंगे और यहाँ पे हमने इसके सेंटर में जो है वो बुकरम को जो पेस्ट किया हुआ है, दोनों तरफ जो है वो गैप रखते हुए फैब्रिक का। तो इस तरफ हमने जो है दो इंच फैब्रिक छोड़ा है और ये दूसरी तरफ भी दो इंच हमने जो है फैब्रिक को छोड़ा है और सेंटर में जो हमने जो बुकरम पेस्ट किया इसकी जो हमारे पास चौड़ाई जो है वो तीन इंच है। अब हम जो है इसको इस तरह से जो है इस पर डिज़ाइनिंग किस तरह से करेंगे, तो इसको हमने यहाँ पे इंची टेप को रख कर टू इंच पे जो है मार्क कर लेना है। यहाँ पे भी दो इंच पे मार्क करेंगे। इसी तरह से हमने जो है वो पूरी जो है पट्टी पे दो दो इंच की दूरी पे मार्क कर लेना है, कुछ इस तरह से। सेम इसी तरह हमने जो है दूसरी साइड पे भी दो दो इंच की दूरी पे मार्क कर लेंगे। तो ये देखिए हमने जो निशान लगा लिए हैं। अब हम निशानात को मिला लेंगे। तो ये देखिए हमने जो निशानात को मिला लिया है, लाइन जो ड्रॉ कर ली है। अब ये जो हमने जो है यहाँ पे जो लाइन ड्रॉ की हुई है यहाँ पे जो है कट कर देंगे। तो हमने जो बुकरम को छोड़ते हुए जो है वो कट लगाना है। ये देखिए बुकरम के ऊपर जो है हमने कट नहीं लगाना। सेम इसी तरह से हमने दूसरी साइड पे भी इसी तरह से जो है वो कट लगा लेने हैं। तो हमारे पास दो दो इंच के जो ये बॉक्स जो है वो बन जाएंगे। अब हमने इसको इस तरफ से फोल्ड करना है, फिर इस तरफ से फोल्ड करना है। तो ये देखिए हमारे पास जो है वो ट्राई एंगल सी शेप जो है वो आ जाएगी। अब हम इसको जो है स्टिच कर लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे भी ये देखिए इस तरफ से हम फोल्ड करेंगे इसको, फिर इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे जो सिलाई चला लेंगे। तो इसी जो है ट्रिक को फॉलो करते हुए हमने जो है अपना जो पूरा पैटर्न जो है वो रेडी कर लेना है। तो आजकल वैसे भी जो है इस ट्रिक के साथ जो है जो है ये ट्रिक जो है बहुत ज़्यादा जो है वो चल रही है। इस तरीके से जो है वो ट्रायंगल्स का जो है शेप जो है बनाना तो बहुत ही आसान है। तो आप इस ट्रिक को फॉलो करते हुए तो इस डिज़ाइन को जो है ईज़िली बना सकते हैं। तो आप ये डिज़ाइन जो है स्लीव्स पे बना सकते हैं, ट्राउज़र पे बना सकती हैं, शर्ट के दामन पे भी। तो ये डिज़ाइन जो बना हुआ बहुत ही प्यारा लगता है। तो हमने इस तरह से जो है ये अपनी जो है एक साइड जो है पूरी कंप्लीट कर लेनी है। इस तरह से जो है ट्रायंगल शेप बनाकर देखिए बहुत इजी मेथड है ये। अब यहाँ से हम कट कर देंगे। तो ये हमारी जो एक साइड पे जो है ये ट्रायंगल्स बन चुकी हैं। अब हमने जो है दूसरी साइड पे भी सेम इसी तरह से जो है ट्रायंगल्स बना लेनी है। इस तरह से फोल्ड करना है, फिर इस तरह से तिरछा फोल्ड करना है और यहाँ पे जो है सिलाई लगा लेंगे। तो मैं आपको जो है कंप्लीट जो है ये पैटर्न रेडी करके दिखाती हूँ।
तो ये देखिए हमारा पैटर्न जो रेडी है। अब हम इसको इस तरह से पलटेंगे तो ये सीधी साइड है। अब हम इसके ऊपर जो है मज़ीद थोड़ी सी और डिज़ाइनिंग करेंगे। तो हमने क्या करना है, यहाँ पे जो है ना दो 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 मतलब यहाँ पे हमने हाफ़ इंच की दूरी पे जो है मार्क करना है। ये देखिए आधे आधे इंच की दूरी पे जो मार्क कर लेंगे और इस तरह से स्केल की मदद से जो है वो लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये देखिए हमने जो है लाइंस जो है वो लगा ली हैं। अब जो हम ये जो हमने लाइन जो है लगाई हुई है तो ये हमारे पास गोटा पट्टी है। तो इस गोटा पट्टी को हमने जो है इस लाइन के ऊपर जो है वो रख के स्टिच कर देना है। तो आप गोटा पट्टी की जगह पे कोई भी रिबन यूज़ कर सकते हैं, कोई बारीक सी लेस यूज़ कर सकते हैं जो आपको ठीक लगे। तो इस तरह से हमने जो है ये जितनी लाइन लगी हुई है इन सब के ऊपर जो है इस तरह से जो ये गोटा पट्टी जो है वो स्टिच कर लेनी है। तो ये डिज़ाइन जो है माशाल्लाह से बन के बहुत ही प्यारा लगता है। तो अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप लोग वीडियो वॉच करते हैं लेकिन जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और कमेंट करके भी लाजमी बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी है। तो ये देखिए हमने जो है गोटा पट्टी जो है लगा ली है। अब हम अपनी जो है ये स्लीव्स लेंगे और इसको जो है ये ओपनिंग वाली साइड है तो इसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड करना है हमने और यहाँ पे जो है वो सिलाई लगा लेनी है। देखिए यहाँ पे हम जो पूरी सिलाई लगा लेंगे स्लीव्स की। तो ये हमारी जो है सिलाई लग चुकी है। अब हमने जो है क्या करना है, यहाँ पे ये जो हमने जो पैटर्न रेडी किया हुआ है इसके बराबर में अपने स्लीव्स को रखना है और ये जो ट्राई एंगल्स के कॉर्नर हैं तो यहाँ पे इसके बराबर में रख के हमने इस कॉर्नर वाली जगह पे इस तरह से जो है वो निशान लगा लेने हैं कि जिस तरह से मैं लगा रही हूँ। यहाँ पे निशान लगाएंगे और सेंटर में हमने इसके जो है पर्ल लगाने हैं। तो पर्ल आप जो है कोई भी यूज़ कर सकते हैं, तो मैं जो वाइट कलर के पर्ल यूज़ करूँगी। ये इस तरह से इसके सेंटर में हमने रख के नीडल की मदद से जो है वो अटैच कर देने हैं ये पर्ल। तो मैं इसको जो है वो रेडी करके आपको दिखाती हूँ। तो ये डिज़ाइन जो बन के किस तरह का लगता है, तो ये देखिए कुछ इस तरह की लुक है हमारे डिज़ाइन की। तो यहाँ पे हमने जो है सेंटर में जो बड़े पर लगाए हैं ऊपर और नीचे जो हमने जो है छोटे पर लगाए हैं। तो माशाल्लाह से डिज़ाइन बन के जो है वो रेडी होकर बहुत ही प्यारा लग रहा है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और प्यारा सा कमेंट भी लाजमी कीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर।